Hello everyone, welcome back to our channel. Nish Shreyaa में आज हम बना रहे हैं ChaatPapri. तो ChaatPapri बनाने के लिए पहले बनाएंगे इस तरह की कुरकुरी पापड़ी कि ChaatPapri खाने में मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए पहले बनाते हैं पापड़ी बहुत ही आसान तरीके से। तो ये लिया है मैंने आटा, जैसे रोटी का आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसा ही आटा है, रोटी के आटे से थोड़ा सा टाइट है। तो रोटी के आटे और पूड़ी के आटे के बीच का है। तो आप देख सकते हैं बहुत आसान है, कोई नमक नहीं है, मसाला नहीं है, तेल वगैरह कुछ नहीं इसमें मिलाना। नॉर्मल आटा, उसमें पानी डालना है और मीडियम डो बनाना है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। बस उसके बाद में थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए इस तरह की एकदम पतली पतली सी रोटियां बेलनी है। तो आप आटा देख सकते हैं, पहले तो बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही आटा होना चाहिए। इसको थोड़ा सा पलोथन यानी कि सूखा आटा लगा करके बेलेंगे, बिल्कुल पतली पतली रोटियां बेलनी है। तो रोटी मोटी नहीं होनी चाहिए, पतली पतली होंगी तभी एकदम कुरकुरी कुरकुरी पापड़ियाँ बनेंगी। फिर इनको इस तरह से थोड़ी लंबाई में हमने स्ट्रिप्स इसकी कट कर लेनी है और बीच में क्योंकि फूले नहीं इसलिए बीच में फोर्क से या नाइफ से इस तरह से प्रिक कर लेना है। तो बस ये बिल्कुल बनकर के तैयार है। ऐसी एकदम पतली पतली सी रोटियां बनानी है। रेगुलर जो आटा लगता है रोटी के लिए, रोटी के आटे से थोड़ा सा टाइट और पूड़ी के आटे से थोड़ा सा सॉफ्ट। और इनको करेंगे फ्राई। तो एक पैन में हमने तेल गरम करने रख देना है और जब हल्का गरम हो जाएगा, यानी बहुत ज़्यादा तेज़ गरम नहीं होना चाहिए, थोड़ा मीडियम गरम जब तेल होगा तो उसमें डालेंगे एक एक करके सारी स्ट्रिप्स डालेंगे और काफ़ी सारी एक साथ डाल देनी है क्योंकि हमें इनको फुलाना नहीं है। तो ये ध्यान रखना है कैसी भी शेप में कटें, पतली पतली होनी चाहिए, थोड़ी फट भी सकती हैं, लेकिन जितनी ये बिना प्रॉपर शेप की होंगी उतनी ज़्यादा अच्छी बनेगी, उतनी ही करारी बनेगी क्योंकि ये फूलनी नहीं चाहिए। तो हम यही ध्यान रख रहे हैं कि ये फूले नहीं, एक साथ डाल करके इनको पलटते हुए फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम रखेंगे ताकि ये जले नहीं और अच्छी कुरकुरी सिक जाएं। इन्हें सिकने में लगता है करीब तीन से पाँच मिनट लगते हैं। पलटते हुए इनको फ्राई करेंगे तो आप देख सकते हैं कितने आराम से ये एकदम पापड़ियाँ फ्राई हो गई हैं और इनको अब निकाल लेंगे, कढ़ाई से निकालेंगे, एक पेपर टाल में निकाल लेंगे ताकि इनका जितना भी एक्सेस ऑयल है वो पेपर एब्जॉर्ब कर ले। तो बस पापड़ी बनकर के तैयार है। इन्हें एक साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। सारे आटे की पापड़ी इसी तरह से बना करके एक साइड में रख देंगे। तो पापड़ी बन के तैयार है, आप सुन सकते हैं कितनी करारी है।
अब इन पापड़ियों को काम में लेंगे और इनसे बनाएंगे चाट। तो चाट बनाने के लिए तो पहले जितनी भी आपको पापड़ी काम में लेनी है, यानी अगर आप एक बार में सारी काम में लेना चाहते हैं या फिर आप इनको स्टोर करके रखना चाहते हैं, अगर आप स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इन्हें एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख सकते हैं। और जितनी आपको काम में लेनी है उतनी पापड़ी एक प्लेट में निकालें, अच्छे से पहले उनको प्लेट पे असेंबल कर दें। उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ बॉइल्ड, कटे हुए बॉइल्ड आलू। तो आलू को पहले बॉईल कर लेंगे, छील करके काट करके इस पे डालें। थोड़े से कटे हुए प्याज भी इस पर डाल सकते हैं, आपके टेस्ट के हिसाब से है, आप इसमें और क्या मिलाना चाहते हैं। आ, फिर इसमें हमने डाला है थोड़ा सा ऊपर फिटा हुआ दही, दही को फेंट लें, ऊपर से डालें। हरी मिर्च डालना चाहते हैं तो ऊपर से कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और मीठी चटनी इसमें बहुत ज़रूरी है, तो दही और मीठी चटनी तो बहुत ही ज़रूरी होती है, इसलिए मैंने यहाँ पे बनाई है इमली की चटनी, वो भी ऊपर से डाली है। साथ ही में इसमें मसाले में डालें भुना हुआ जीरा, ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे, थोड़ा सा सेंधा नमक डालेंगे। अगर आप सेंधा नमक नहीं टेबल सॉल्ट डालना चाहते हैं तो रेगुलर नमक भी इस पर डाल सकते हैं, लेकिन सेंधा नमक थोड़ा ठीक रहता है, इसलिए ऊपर से हमने सेंधा नमक ही डाला है। थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालें। तो बस ChaatPapri बनकर के तैयार है। बहुत ही यमी, बहुत ही Crispy ChaatPapri बनकर के तैयार हुई है। आप भी ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपकी recipe कैसी बनी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। And thanks for watching.